जय हिंद डियर स्टूडेंट। Idiom और फ्रेज बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है और अगर आप इसको नहीं पढ़े रहेंगे तो एग्ज़ाम में बिल्कुल गलत करेंगे, क्योंकि इसमें Idioms कुछ और होते हैं और उसका इंग्लिश मीनिंग कुछ और होता है। इस वीडियो में जितने भी हम Idioms बताएंगे सभी रिपीटेड हैं, बार-बार पूछे जाने वाले हैं और गारंटी है मेरी कि अभी के अभी यहीं के यहीं आपको सभी Idioms याद हो जाएंगे। जैसे कि शुरू करते हैं, चलिए आपके सामने पहला है, एक बार आप कोशिश कीजिए, उसके बाद हम आपको बताते हैं आंसर क्या होगा। To fight tooth and nail, इसका मतलब क्या होता है? ये सभी मोस्ट रिपीटेड हैं भाई, कई बार ये पूछे जा चुके हैं। Option number A is right here, making every possible effort to win. मतलब टूथ एंड नेल का मतलब होता है कि मेकिंग एवरी पॉसिबल एफर्ट, जितने भी संभव, अ, प्रयास हो सकते हैं सभी लगाना जीत के लिए, ठीक है। जैसे छोटे बच्चे होते हैं, अगर आप उनको मारेंगे, एक थप्पड़ मारेंगे कोई बात नहीं, दो मारेंगे कोई बात नहीं, तीन मारेंगे कोई बात नहीं, लेकिन जब चौथी बार मारेंगे तो वो क्या करते हैं, अपने दांत से आपको काटने की कोशिश करेंगे, टूथ एंड नेल, और अपने नाखून से आपको दबाने की कोशिश करेंगे। तो वो क्या करते हैं, वो अपना हर पॉसिबल एफर्ट लगाते हैं आपसे जीतने के लिए। एग्जाम्पल याद हो जाएगा, बढ़िया है, क्वेश्चन भी याद हो जाना चाहिए। टूथ एंड नेल का मतलब। एक और एग्जाम्पल आपको दे सकते हैं कि अभी आपका एग्ज़ाम आने वाला है तो आपको कैसी मेहनत करनी है पास होने के लिए, मेकिंग एवरी पॉसिबल एफर्ट आपको लगाना है, टूथ एंड नेल फाइट करना है टूथ एंड नेल के साथ, ठीक है। अगला है गिफ्ट ऑफ द गैब। इसका मतलब क्या होता है? देखिए गिफ्ट ऑफ द गैब का मतलब होता है ना टैलेंट फॉर स्पीकिंग, मतलब बोलने की कला, बोलने की कला जिसको बोलते हैं गिफ्ट ऑफ द गैब। जैसे बहुत से लीडर होते हैं जो बोलते हैं तो लोग आराम से उनको सुनते हैं, दस मिनट बीस मिनट आधा घंटा बोलें तो उनको कोई दिक्कत नहीं होता। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं कि पाँच मिनट बोलेंगे तो बोरिंग होने लगता है। तो जो अच्छा बोलते हैं that is talent for speaking, मतलब गिफ्ट ऑफ द गैब। बात समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं। लायंस शेयर, इसका मतलब क्या होता है? देखिए सब रिपीटेड हैं और सब मैं ऑलरेडी पहले भी करा चुका हूँ, एक बार आपको यहाँ पर याद दिला रहा हूँ कि नहीं ये ये वाले जितना मैंने कराया लिस्ट पूरा, उनमें से ये, ये इंपॉर्टेंट है, तो ये थोड़ी सी आपके लिए आसानी होगी। लायंस शेयर का मतलब होता है मेजर पार्ट। मेजर पार्ट का मतलब जो प्रमुख हिस्सा है। जैसे इतना बड़ा तरबूज आपने लाया या आम का सीजन चल रहा है, आपने आम लाया, एक इतना बड़ा आम है, और क्या किया आपने उसका दो हिस्सा कर दिया, ठीक है। तो छोटा वाला हिस्सा अपने भाई को दे दिए और बड़ा वाला मेजर वाला पार्ट जो है आप अपने पास रख लिए, दैट्स लायन शेयर। ऐसे भी याद रख सकते हैं कि लायन मतलब शेर होता है, और जंगल में शेर का तो भाई बड़ा हिस्सा लगेगा, उसका जो पार्ट होगा, जो उसका हिस्सा होगा वो मेजर होगा, मेजर पार्ट प्रमुख हिस्सा होगा, ठीक। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, हिट बिलो द बेल्ट। बताइए इसका मतलब होता है टू आर्ग्यू अनफेयरली। क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, टू आर्ग्यू अनफेयरली, मतलब कि ऐसी आर्ग्यू करना, ऐसा झगड़ा करना जो कि फेयर नहीं हो, जो कि कानून के खिलाफ हो या नियम के खिलाफ हो, जो कि फेयर नहीं हो, अनफेयर हो, ठीक है। इसको याद करने के लिए होता ही है कि जब आप देखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जब फाइटिंग वगैरह होती है सर्कल के अंदर, तो वहाँ पे एक नियम होता है कि जो बेल्ट होता है फाइटर का, जो, जो भी इंसान है उसका जो बेल्ट होता है उस बेल्ट के नीचे नहीं मारना होता है, ठीक है। लेकिन अगर अगला hit below the belt, belt के नीचे अगर मार रहा है तो वो क्या कर रहा है, वो अनफेयर आर्ग्यू कर रहा है, ठीक। चलिए याद हो जाएगा, आप बहुत समझदार हैं, थोड़ा सा आपको हिंट देने की ज़रूरत है। हाँ, अ बेड ऑफ थ्रोन, मतलब थ्रोन मतलब तो कांटा होता है, कांटों से भरा एक बेड क्या होगा, तो ये हो जाएगा अनप्लीजेंट सिचुएशन। कांटों से भरा बैग, बेड जो है, मान लीजिए आपको उस पर सोने के लिए बोल दिया जाए तो आपके लिए कैसी सिचुएशन होगी, अनप्लीजेंट होगी, मतलब असुहावनी या बुरी सिचुएशन कह सकते हैं। कम अक्रॉस का मतलब क्या होता है, जैसे आप बाज़ार में जा रहे हैं, ठीक है, आपके पुराने दोस्त जो क्लास सिक्स फाइव में थे या एट में थे, अचानक आपसे मिल जाते हैं, तो आप बोलेंगे कम अक्रॉस। कम अक्रॉस का मतलब होता है अचानक किसी से मिलना, टू मीट अ पर्सन, किसी से मिलना, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। एट डैगर्स ड्रॉन, डैगर मतलब खंजर होता है। तो देखते हैं साउथ की मूवी एक ऐसा खंजर ऐसा होता है, मतलब ऐसा, ठीक है। तो होता ये है कि ये खंजर हमेशा तना रहता है। खंजर जब तना हुआ है तो इसका मतलब समझिए खंजर है तो दुश्मनी की बात है। एट एनिमिटी क्या होगा, एट एनिमिटी खंजर, ठीक है। डैगर्स ड्रॉन का मतलब क्या होता है, दुश्मनी, कट्टर दुश्मनी। Bag and baggage, bag and baggage का मतलब होता है जैसे हम लोग क्या बोलते हैं ना, बोरिया बिस्तर, तो वही होता है विद ऑल वंस बिलोंगिंग। क्या होगा, विद ऑल वंस बिलोंगिंग, किसी से संबंधित सारी चीज़ें। कहते हैं ना कि अपना बोरिया बिस्तर बांधो और निकल लो, तो बोरिया बिस्तर का मतलब बोरिया थोड़ी उसके पास है, नहीं, बोरिया बिस्तर का मतलब ये है कि तुमसे संबंधित जितनी चीज़ें हैं अपना सब समेटो और यहाँ से निकल लो, तो उसको बोलते हैं बैग एंड बैगेज। समझ में आई। अगला है बेड ऑफ रोजेस। अभी आपने ऊपर पढ़ा बेड ऑफ थ्रोन, कांटों से भरा जो बेड था वो आपके लिए अनप्लेजेंट था, लेकिन बेड ऑफ रोज, अब जो बेड आपको मिला है वो गुलाब से भरा हुआ है, फूलों से भरा हुआ है, तो ये आपके लिए क्या होगा, फुल ऑफ जॉय। क्या होगा, फुल ऑफ जॉय, आनंद से भरा होगा। आपके बेड पे अगर गुलाब लगा दिया जाए तो that will be full of joy. Okay, option D सही है।
हाँ, to bring, uh, to light, to bring to light का मतलब क्या होता है? ब्रिंग का मतलब लाना, लाइट का मतलब प्रकाश में, मतलब टू रिवील, किसी भी चीज़ को, छुपे हुए रहस्य को या किसी भी चीज़ को प्रकाश में लाना, है ना। कोई बात है छुपी हुई है तो आप उसको क्या करते हैं, रिवील कर देते हैं। To bring the light, light में लाना, प्रकाश में लाना। नेक्स्ट है और ये लास्ट है, ये भी समझ लीजिए। To read between the lines, to read between the line, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है to understand, to understand the hidden meaning of the word, मतलब शब्दों के छुपे हुए मीनिंग को समझना, इसको बोलते हैं to read between the line. जैसे ये दोनों लाइन है ना, ये एक लाइन है और एक लाइन है, इसके बीच में जो शब्द लिखा हुआ है, ये जो शब्द लिखे हैं इनका मतलब आप समझ रहे हैं ना, read between the line, read इसके लाइन के बीच में पढ़ पा रहे हैं, इसका मतलब क्या कर रहे हैं, to understand the hidden meaning of the word, it इस वर्ड की क्या कर रहे हैं, मीनिंग आप समझ पा रहे हैं, ठीक। तो यही होता है शब्दों के जो है कि अंडरस्टैंड करना, हिडन जो, जो शब्दों के मीनिंग है, जो छुपे हुए रहस्य, जो छुपे हुए मीनिंग है उसको समझना, to understand the hidden meaning of the word. तो ये जो Idioms थे और फ्रेज थे बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनको आप उम्मीद है कि आपको समझ में आए गए होंगे। और अगर आप वाई ग्रुप की तैयारी करते हैं तो आप यूट्यूब पे सर्च करिए और उसके बाद इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। यहाँ पर रागा का मॉक टेस्ट नंबर आठवां अपलोड होने वाला है आधा एक घंटे में, तो उसको ज़रूर सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। Sudheer Pandey vlogs के नाम से है, सर्च कर लीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। Bye bye, take care.